नमस्ते मेरे प्यारे यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करूंगी आप लोग बहुत अच्छे होंगे, हम लोग भी अच्छे हैं। स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही चैनल स्वाति भक्ति एंड ब्लॉग में। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक निवेदन करना चाहूँगी कि आप जो भी व्यक्ति हमारे वीडियो को देखते हैं वह प्लीज़ अपने अपने राशि को हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि दोस्तों इस बार 900 साल बाद ऐसा महासावन आया है। कुछ ऐसे खास राशियां हैं जिनके लिए यह सावन बहुत ही ज़्यादा शुभ है। मैं इसके पहले बहुत सारा वीडियो डाल चुकी हूँ कि सावन किसके लिए शुभ रहेगा, किन छह राशियों के लिए, लेकिन प्रत्येक दिन, हर एक दिन व्यक्ति का अपना अपना राशि के हिसाब से समय बदलते रहता है। अगर आज कुंभ राशि के लिए सावन बहुत ही ज़्यादा शुभ है तो हो सकता है कि कल के दिन तुला राशि के लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ हो। इसलिए अलग-अलग दिन अलग-अलग राशि फल का भविष्य बदलते रहता है। अगर आपका जो भी राशि है, तुला, कुंभ, मीन, जो भी राशि है, हमें एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। मैं आपके राशि के अनुसार आपको बताऊंगी कि आपको पूजा पाठ कैसे करना है, शिव जी को कैसे प्रश्न करना है और सावन सोमवार आपके लिए कैसा रहेगा। साथ ही साथ दोस्तों, सावन में बहुत सारी माताएं बहनें ऐसे दिन बाल धो लेती है जिस दिन उन्हें ना बाल धोना चाहिए, ना नाखून काटना चाहिए, और कुछ ऐसे दिन होते हैं जिस दिन उन्हें सिंदूर भी नहीं लगाना चाहिए। अगर आपको जानना है तो प्लीज़ आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। दोस्तों, आप सभी को पता है 4 जुलाई से हमारा सावन शुरू हो चुका है। यह सावन इतना ज़्यादा खास है क्योंकि हर साल ऐसा सावन नहीं पाया गया है। 900 साल के बाद ऐसा सावन आया है तो इसमें बहुत ही ज़्यादा शुभ और ख़ास बात होगी। कुछ ऐसी खास राशियां हैं जिनके लिए कहा जाता है कि यह सावन बहुत ही ज़्यादा उत्तम होने वाला है। साथ ही साथ दोस्तों, आप सभी को पता है कि 15 जून को सावन का महाशिवरात्रि है। इस दिन हर एक व्यक्ति को पूजा पाठ करना ही करना चाहिए, शिवजी पे जल चढ़ाना ही चाहिए। कुछ खास ऐसे छह राशि के व्यक्ति हैं जिनके लिए यह बहुत ही ज़्यादा शुभ महाशिवरात्रि होने वाला है सावन का। कुछ उनको खास नियम करना है। अगर कोई भी राशि छूट जाए तो आप अपना राशि कमेंट में हमें कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं आपको बताऊंगी आपके राशि फल के अनुसार आपका सावन कैसा रहेगा। तो आइए दोस्तों, मैं आपको बताती हूँ अब कि कौन से वह छह राशियों के व्यक्ति हैं जिनके लिए यह सावन का महाशिवरात्रि बहुत ही ज़्यादा शुभ या ऐसा बोलिए चमत्कारी होने वाला है।
आज का वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर लीजिए। तो पहला राशि है जो कि इस जिस राशि के लिए इस बार का सावन का महाशिवरात्रि बहुत ही ज़्यादा शुभ होने वाला है और सावन खत्म होने से पहले उनकी जो भी अगर पैसा से लेके कोई दिक्कतें हैं तो वह दिक्कत भी दूर चल जाएगा। पहला राशि है कुंभ राशि। कुंभ राशि के लिए इस बार का सावन बहुत ही ज़्यादा शुभ होने वाला है। साथ ही साथ इस बार का आप सभी को पता है कि महाशिवरात्रि पंद्रह तारीख को है, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ होने वाला है, यानी कि कुंभ राशि के लिए। कुंभ राशि के लिए वैसे तो बहुत सरल विधि है पूजा पाठ करने का। अगर कोई माताएं बहनें मेरा इस वीडियो को देख रही हैं तो अगर वह गलत दिन के जग के दिन बाल धोती हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकती हैं कि किस दिन बाल हमें धोना चाहिए और किस दिन नहीं धोना चाहिए। कुंभ राशि के व्यक्ति को करना यह है कि जैसे ही महाशिवरात्रि आए, महाशिवरात्रि के दिन सुबह उठ कर के स्नान आदि करने के बाद उन्हें जा कर के बाबा को एक लोटा जल भर के जरूर चढ़ाना है। चाहे आप जल में कुछ डालें या ना डालें, सिर्फ गंगा जल डाल के भी, लेकिन ओम नमः शिवाय करते हुए आपको जल डाल देना है, आपका सावन शुभ होगा। दूसरा राशि है मिथुन राशि। मिथुन राशि की महिलाओं के लिए भी, मिथुन राशि के व्यक्तियों के लिए भी इस बार का सावन बहुत ही ज़्यादा शुभ होने वाला है, यानी कि महाशिवरात्रि बहुत ही ज़्यादा शुभ होने वाला है। मिथुन राशि के लिए भी एक सरल उपाय है कि जैसे वह सुबह उठ करके घर में पूजा पाठ करते हैं, उसी तरीका से आपको सुबह उठ करके फूल का एक माला बनाना है। चाहे तो आप उसमें पीला, लाल, जो रंग का आपको फूल मिले उस रंग का माला बना करके आप अपने घर में या मंदिर में जाके शिवलिंग पे जरूर चढ़ाइएगा। महाशिवरात्रि बहुत ही ज़्यादा शुभ होने वाला है। अगर आप चाहते हैं तो फूल के माला में पीला कलर का चंदन भी लगा करके शिव जी को चढ़ा दीजिएगा, आपकी मनोकामना पूरी होगी। तीसरा राशि है तुला राशि। तुला राशि के महिलाओं के लिए भी sawan mahashivratri बहुत ही ज़्यादा शुभ होने वाला है। पैसा का अगर उन्हें दिक्कत है, घर में पैसा नहीं टिकता है, पैसों की कमी है, कोई भी मन की मनोकामना पूरी नहीं हो रही है, तो इस बार sawan mahashivratri में दान दक्षिणा आप जरूर कीजिएगा। चाहे तो मंदिर के पेटी में जाके दान दक्षिणा दीजिए, नहीं तो आप गरीबों को भोजन कराइएगा, नहीं तो आप पशु को चारा दीजिएगा, आपका कल्याण होगा।
चौथा राशि है मकर राशि। मकर राशि के महिलाओं के लिए भी, व्यक्तियों के लिए भी, हर एक व्यक्ति के लिए इस बार का महाशिवरात्रि बहुत ही ज़्यादा शुभ होने वाला है। कोई भी कार्य के लिए बार बार जा रहे हैं, उस कार्य में बार बार विघ्न आ रहा है, तो इस बार का आपका महाशिवरात्रि बहुत ही ज़्यादा उत्तम होने वाला है। करना आपको यह है कि घर में आप तो पूजा पाठ कीजिएगा ही कीजिएगा, रात में एक आपको घी का दिया अपने घर के बाहर चौखट पे जला देना है। यानी कि आपको शाम में जो आप संध्या दे रही हैं तो आपको चौखट का भी आरती धूप दीप करना है, क्योंकि माँ लक्ष्मी आपके घर के अंदर आती है आपके चौखट से ही। अगर आप पूजा पाठ करेंगे आपका कल्याण होगा और जो भी आपके जीवन में दुविधा है वह दूर जरूर होगा। पांचवा राशि है जो कि अपने में भी बहुत ही ज़्यादा शुभ होने वाला है, वह है मीन राशि। मीन राशि के लिए भी इस बार का सावन धीरे धीरे शुभ होने लगा है, क्योंकि मैं इसके पहले जो वीडियो डाली थी उसमें मीन राशि के बारे में नहीं बोली थी, लेकिन अब उन राशि के लिए भी बहुत ही ज़्यादा सावन शुभ होने लगा है। मीन राशि को अगर आपकी अपनी मन की कोई भी मनोकामना को पूरी करनी है तो उन्हें 108 नहीं तो 51 बेलपत्र को लेकर के उसे एक अच्छे तरीका से धागा में बांध करके बिना सुई का प्रयोग करते हर एक पत्ता में पीला रोली लगा करके महादेव को चढ़ा देना है। आपका कल्याण होगा, जो भी आपकी मन की मनोकामना है महाशिवरात्रि के दिन जरूर पूरा होगा। छठा और अंतिम राशि है कन्या राशि। कन्या राशि के लिए भी इस बार का महाशिवरात्रि बहुत ही ज़्यादा शुभ होने वाला है। कन्या राशि का भी अगर कोई भी मन की मनोकामना है तो वह जरूर पूरा होगा। करना आपको यह है, सुबह उठ करके स्नान आदि करने के बाद, पूजा पाठ करने के बाद ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए आपको महादेव का आरती भी करना है। ध्यान रहे कि आरती के समय जो आप हाथ में पुष्प लिए हुए हैं वह पुष्प को आपको आरती करने के बाद अपने पैसे वाले स्थान पे रख देना है। आपका कल्याण होगा, जो भी आपकी मन की मनोकामना है वह जरूर पूरी होगी। दोस्तों, अभी तक तो यही छह राशियां हैं जिनके लिए बेहद ही शुभ होने वाला है इस बार का महाशिवरात्रि। लेकिन हर एक दिन हर एक राशि वाले व्यक्ति के का भाग्य परिवर्तन होते रहता है। अगर कुछ और राशियां हैं जो इसमें शामिल हो सकती हैं तो मैं उन्हें ज़रूर शामिल करूंगी, ज़रूर बताऊंगी। अगर किसी का नाम या किसी का राशि छूट गया हो तो वह अपना राशि कमेंट कीजिएगा, मैं आपको ज़रूर बताऊंगी कि आपके लिए यह sawan mahashivratri कैसा रहेगा, क्या शुभ फल आएगा। इसलिए आप कमेंट करके हमें ज़रूर पूछिएगा।
mahashivratri के दिन तो दोस्तों वैसे बहुत सारी माताएं, बहनें, पुरुष द्वारा व्रत रखा जाता है। अगर सक्षम हो तो आप इस दिन व्रत जरूर रखिएगा। अगर आप रविवार का व्रत रखती हैं, ज़्यादातर महिलाओं को द्वारा देखा गया है कि वह रविवार का व्रत रखती है, तो क्या वह शनिवार यानी कि महाशिवरात्रि, रविवार का व्रत और सोमवार व्रत एक साथ अगर यह तीनों व्रत पड़ जाए तो वह कैसे करें। साथ ही साथ कुछ महिलाएं मंगलवार का व्रत रखती हैं, तो वह महाशिवरात्रि का व्रत रखें या ना रखें, क्या करें, क्या बिना व्रत रखे भी उन्हें पुण्य प्राप्त हो सकता है? अगर जानना है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। कोई भी आपकी समस्या है, कुछ भी पूछना है आपको पूजा पाठ से रिलेटेड, तो हमें कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं हर रोज़ आप सभी के लिए नई नई वीडियो लेकर के आती हूँ, इसलिए अगर आपकी कोई भी फरमाइश है कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।